नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे बाजार की, बाजार कल कहाँ खुलेगी, कैसा मोमेंटम होगा, आपको एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहली चीज़ बाजार में इस वक्त जाननी जरूरी है कि ऑप्शन डेटा किस तरीके से हमको आ, मतलब रुझान दे रहे हैं। तो सबसे अच्छी चीज़ ऑप्शन डेटा के लिए ये है कि ये अभी भी कमज़ोर मतलब कमज़ोरी की तरफ इशारा नहीं कर रहे हैं, कमज़ोर नहीं हुए हैं। इसका मतलब क्या है, बाज़ार में हमारे पास एक बड़ा सपोर्ट अवेलेबल है जो कि पंद्रह हज़ार का साइकोलॉजिकल लेवल है। इसको बाज़ार ज़रूर टेस्ट कर सकती है और कल जो बाज़ार एक गैप डाउन करने वाली है वो कितना करेगी उसको हम समझेंगे। उससे पहले देखते हैं डी I Is और एफ I Is का खेल। देखिए, डी I Is बारह सौ करोड़ का माल बेचे हैं, उनसे हमें उम्मीद भी नहीं है कि वो यहाँ पर आकर खरीद लें। जब तक बाज़ार यहाँ पर इस सपोर्ट पे नहीं आएगी, डी I Is की तरफ से हमको कोई खरीदारी देखने को नहीं मिल सकती अकॉर्डिंग टू my research. खैर वो कब क्या करेंगे हमको नहीं पता। एफ I Is ने क्या किया, अभी भी वो पुट में पोजीशन बना रहे हैं। और आपको अगर याद हो, मैंने इसी दिन ही आपसे बता दिया था एफ I Is जो हैं वो पुट में पोजीशन बना रहे हैं। इसका मतलब उनका रुझान मंदी की तरफ है, वो अभी खरीदने वाले नहीं हैं। और यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर आप देख लीजिए ग्लोबल मार्केट्स डाउन है। अब अमेरिका में जो जॉबलेस क्लेम का डेटा आया है, अचानक से वहाँ पर जो इजाफा हुआ है इसमें, इस कारण बाजार में गिरावट आई है अमेरिकी। उसको देखते हुए हम भी गैप डाउन करने वाले हैं। कितना गैप डाउन करेंगे, क्लोज टू थर्टी पॉइंट्स का। तो ये तीस पॉइंट का गैप डाउन हमको कहाँ खुलेगा, लगभग पंद्रह हज़ार नब्बे के आसपास। अब अगर इतना खुल जाती है बाजार तो ये हमारे लिए गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बाजार में अभी भी नीचे जाने के लिए रूम होगा। मैं चाहता हूँ कि बाजार कम से कम सत्तर से अस्सी पॉइंट का गैप डाउन करे। अब आप कहोगे ये तो गलत बात है सर, आप चाहते हो कि बाजार ज़्यादा नीचे खुले। जी हाँ, बाजार एग्जैक्टली अपने क्रूशियल सपोर्ट पे खुले और वहाँ पर फ्रेश बायर्स तुरंत एक्टिव होने चाहिए, अदरवाइज बाजार अब बहुत कमज़ोर हो जाएगी। अगर बाजार थोड़ा सा मतलब फ्लैट खुल गई या थोड़ा पॉजिटिव खुल गई तो बाजार में एक बड़ी गिरावट की संभावना बन सकती है। तब हमारे लिए पंद्रह हज़ार का लेवल भी बड़ा सपोर्ट बनकर नहीं आएगा। याद रखिएगा, पंद्रह हज़ार का सपोर्ट तुरंत कमज़ोर हो जाएगा। अगर बाजार को नेगेटिव जाना है तो नीचे खुल जाए और वहाँ से हमको एक बाइंग देखने को मिल सकती है जो कि पंद्रह हज़ार के सपोर्ट को ही एक बड़े लेवल पे बड़ा मज, मतलब मजबूत बनाएगी। ठीक है, तो ये चीज़ थोड़ा सा मतलब होता है कि एक बार के लिए आपको समझना कठिन हो सकता है, लेकिन मैंने ये जो आपको दो तीन दिन से ये बातें बताई है कि यहाँ पर अगर बाजार चल रही है, ठीक है, और अगर वो इसके नज़दीक खुलती है तो शॉर्ट बनेगा, इसके नज़दीक खुलती है तो लॉन्ग्स बनेंगे। ये चीज़ आप जिस दिन समझ जाओगे, आप समझिए आधा काम कर लिए बाजार में। खैर ये सब बात की बातें हैं। अभी हमको एक और चीज़ समझनी है, क्या अभी हमको देखना है कि जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है कॉल्स में वो कहाँ है, वो अभी भी सोलह हज़ार पे है। ये बड़ी अच्छी चीज़ है, मतलब <laughs> जो कॉल राइटर्स हैं वो उनका अलग ही मिजाज चल रहा है। खैर अच्छी बात है, वो सोलह हज़ार पे जा रहा है, लेकिन पंद्रह हज़ार का लेवल और पंद्रह हज़ार एक सौ पे जो पुट राइटर्स हैं वो क्लोज टू पैंतालीस लाख शेयरों का मतलब ओपन इंटरेस्ट बनाकर बैठे हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि हमारे पास यहाँ पर सपोर्ट थोड़ा सा बड़ा है, पंद्रह हज़ार पे बड़ा, बहुत बड़ा सपोर्ट है, वो टूटा तो समझ लीजिए हमारे आपके लिए खतरा होगा। और अब ग्लोबल मार्केट्स के ही हाथों में सारी चीज़ें हैं, तो वो थोड़ा सा हमको समझना होगा।
तीस पॉइंट का गैप डाउन होगा। आज रिजल्ट कुछ खास है नहीं तो आप जाकर चेक कर लीजिएगा, और आ, मतलब न्यूज़ वाले स्टॉक्स भी कुछ खास है नहीं तो मैं वहाँ पर आ, मतलब इसको डिस्कस नहीं करूँगा। इंट्राडे वाली वीडियो अपलोड हो चुकी है तो थोड़ा सा आप उसको देख लोगे तो इंट्राडे ट्रेडिंग में आपको हेल्प होगी। बेहतरीन बढ़िया चल रहा है अभी वहाँ पर, थोड़ा तो थोड़ा सा उसको ज़रूर देखा कीजिए। अभी आपको मैं समझा देता हूँ, डी I I's as usual मैं आज न्यूट्रल उनको दूंगा। एफ I I's अभी भी ये आज नेगेटिव बन के आ रहे हैं, और डबल नेगेटिव इसलिए क्योंकि ये लगातार पुट में पोजीशन बना रहे हैं। मतलब होता था कि पहले एक दिन पुट में बनाए अगले दिन बाई कर लिए, एक दिन पुट में बनाए अगले दिन बाई कर लिए। अभी उनकी हेजिंग जो है वो शॉर्ट पोजीशन में कन्वर्ट ना हो जाए, ये मुझे डर लग रहा है। तो थोड़ा सा एफ I I's को मैं नेगेटिव दे रहा हूँ। टेक्निकली अभी हमारी बाज़ार पॉजिटिव है। फंडामेंटली अब बाजार को हम एक मतलब कह सकते हैं ना, हमको लग रहा बबल टाइप बबल टाइप, लेकिन जिस तरीके से अर्निंग्स बढ़ी हैं हम उसको बबल बिल्कुल कह भी नहीं सकते। और ओवरऑल सिनारियो में अगर देखते हैं बाजार सपोर्ट पे खड़ी है, बाई ऑन डिप्स की रणनीति जिनको अपनानी है, रिस्क रिवार्ड रेशियो उन उन्हीं के फेवर में है, मतलब बायर्स के फेवर में रिस्क रिवार्ड रेशियो है। ग्लोबल मार्केट्स को ही देखकर हमारी बाजार चलेगी। कल फ्राइडे फियर फैक्टर भी हावी हो सकता है, तो आपको बहुत ज़्यादा अलर्ट हो जाने की ज़रूरत है। इसीलिए कह रहा हूँ इंट्राडे वाली वीडियो देखिएगा, वहाँ पर स्टॉक्स जैसा मोमेंटम करेंगे बिल्कुल वैसा ही बाजार चलने वाली है। आज एक्सपायरी में थोड़ा सा ट्रेंडिंग मार्केट हो गई थी, तो हो सकता है कल बाजार एक रेंज बाउंड मोमेंटम भी दिखाए। हम तैयारी सबकर सबकी बनाकर रखना चाहते हैं, बस वही चीज़ आपको मैंने समझा दी। तो बाजार थोड़ा सा गैप डाउन खुले तो वो मेरे लिए ज़्यादा रिस्की है, बशर्ते कि मतलब उसके मुकाबले कि बाज़ार थोड़ा साठ सत्तर अस्सी नब्बे पॉइंट का गैप डाउन कर जाए, वो मेरे लिए ज़्यादा बेटर होगा। खैर अभी के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए नमस्कार।